नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएँगे सुबह के नाश्ते के लिए या इवनिंग स्नैक्स के लिए ये ब्रेड का सैंडविच जो कि दही से बनेगा। बहुत ही आसानी से पाँच मिनट में तैयार होने वाला ये सैंडविच सभी को बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों, एक बार इस तरह से सैंडविच ज़रूर बनाकर देखें, बहुत टेस्टी बनता है। इसे बनाने के लिए चलिए देख लेते हैं। ये देखिए, हमने एक कटोरी गाढ़ा दही लिया है, आधा चम्मच इसमें हमने हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच इसमें हमने गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और इसमें हमने दो चम्मच चावल का आटा डाला है। आप चाहें तो यहाँ पर बेसन भी डाल सकते हैं, मैंने चावल का आटा डाला है और आधा चम्मच ही इसमें हमने पिसी चीनी डाली है। थोड़ा सा ये खट्टा मीठा तीखा फ्लेवर वाला ये हमारा सैंडविच कुछ इस तरह से हम दही के साथ में सारे मसाले मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल गाढ़ा सा ये बैटर तैयार हो चुका है। देख सकते हो कितना बढ़िया है देखने में भी। और अब हम बनाएँगे इसका सैंडविच। बच्चों को हमारे जैम बहुत पसंद आता है, तो आज हम इसमें ब्रेड के अंदर जैम सैंडविच तैयार करेंगे। इसके अंदर हम जैम लगा रहे हैं, आप चाहें तो ग्रीन चटनी या रेड चटनी भी लगा सकते हैं। ये देखिए, कुछ इस तरह से हमने जैम लगा दिया है। ये सैंडविच आप बच्चों के टिफ़िन के लिए भी तैयार कर सकते हैं। बच्चे बहुत पसंद करते हैं खाने में, वैसे भी अपने को भी बहुत अच्छा लगता है। खट्टा मीठा तीखा सभी फ्लेवर इसमें होते हैं। बस इस तरह से हम ब्रेड के अंदर अच्छी तरह से लगाने के बाद दूसरा ब्रेड रख देंगे। और अब देखिए, हमने एक चम्मच तेल को गरम करके इसमें हमने राई डाल दी है। कढ़ी पत्ता है तो कढ़ी पत्ता डालिए, एक हल्का सा तड़का लगाएँगे और उसके बाद में ये देखिए, ब्रेड को मैं इस तरह से दही के साथ में डिप करूँगी। चारों तरफ से साइड से भी हम इसे अच्छी तरह से कवर कर लेंगे दही के साथ में, और ऊपर नीचे दोनों तरफ से हमें कवर करना है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम एक तरफ से ही कवर कर रहे हैं। कुछ इस तरह से हमने एक साइड से अच्छी तरह कवर करके और बस ऐसे हमें इसे पैन में रख देना है। अब इस ब्रेड को हम ऊपर से भी दही के साथ में अच्छी तरह से इस तरह से एक लेयर सी अच्छी तरह से फैला लेंगे। देख सकते हो, बस ये बड़ी आसानी से लग जाती है चम्मच की सहायता से। और ये सैंडविच बहुत आसान है बनाना, खाने में तो ये बहुत टेस्टी है। ये देखिए, साइड से भी कुछ इस तरह से हम कवर करेंगे और बस दूसरा सैंडविच भी हम इसी तरह से तैयार करेंगे।
ये देखिए, इसे बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मीडियम आंच पर हमें इसे पकाना होता है। और बहुत ही टेस्टी सैंडविच सिर्फ पाँच मिनट में आप जब भी फटाफट कुछ स्नैक्स या नाश्ता या बच्चों के टिफ़िन के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। एक बार इसे ज़रूर बनाकर देखें। ये देखिए, बस दोनों को हमने ऊपर से अच्छी तरह से कवर कर दिया है। जैसे ही ये नीचे साइड में थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने लगता है, बस इसे हम मुश्किल से इसमें दो से ढाई मिनट का ही टाइम लगेगा। तेज़ आंच पे न पकाएं, नहीं तो नीचे जल जाएगा। और बस ढाई मिनट के अंदर ही ये अच्छी तरह से एक तरफ पक जाता है और बस हमें इसे पलट लेना है कुछ इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से हम इसे पलट लेंगे। बड़ी आसानी से पलट पलटा भी जाता है, जैसे ही थोड़ी गोल्डन ब्राउन हो जाता है। एक तरफ से पकने के बाद बड़ी आसानी से पलटा जा सकता है। और बस इसी तरह से हम दूसरी साइड भी इसे हम दो से ढाई मिनट ही पकाएंगे। ये देखिए, दोनों तरफ से इस तरह से हम इसे सैंडविच को पका लेंगे। और मैं तो कहूँगी कि एक बार ये सैंडविच आप बनाएंगे तो आपके बच्चों को भी, बड़ों को भी, सभी को यही सैंडविच पसंद आएंगे। ये देखिए, दोनों तरफ से कितना बढ़िया से ये पक चुका है। बस अब इसे हमें निकालना बाकी है। आइए अब हम इसे निकाल लेते हैं और बस गर्मा गर्म ही हम इसे बीच से इसके पीस करेंगे। कुछ इस तरह से देखिए कितना बढ़िया कलर आया हुआ है। और ज़्यादा तेज़ आंच पे ना पकाएं, ये सावधानी ज़रूर रखें। और आइए अब हम इसके पीस कर लेते हैं। ये देखिए, बिल्कुल बहुत बढ़िया से ये कट जाता है। और ये देख सकते हो कितनी बढ़िया हमारा ये स्नैक्स या नाश्ता या बच्चों के टिफ़िन पैकिंग के लिए ये तैयार कर सकते हो। बहुत फटाफट ये बनकर तैयार हो जाता है और खाने में तो इसका स्वाद इतना लाजवाब है कि सभी फ्लेवर इसमें हमें मिलते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको ये सैंडविच पसंद आता है तो चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, लेकिन एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखें, सभी को पसंद आएगा। और कमेंट करके बताना कि ये सैंडविच आपको कैसा लगा। दोस्तों, मैं तो पूरी उम्मीद के साथ आपसे यही कहूँगी कि ये ज़रूर आप ट्राई करना। Thank you, धन्यवाद।